हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको कल का पेपर था bcom सेमेस्टर फाइव प्रोग्राम का, sol वाले स्टूडेंट का था। तो बच्चों का काफ़ी अच्छा, जैसे कि अब बच्चे से आप जैसे हैं, आप कमेंट में भी देखेंगे तो बच्चे कह रहे हैं सर पेपर बहुत इजी आया है, और मेरे समझ से पेपर इजी नहीं है, क्योंकि इजी इसलिए हुआ ये पेपर क्योंकि आप लोगों ने प्रैक्टिस कर रखी थी, उस टाइप के क्वेश्चंस हमने करे हुए थे प्रैक्टिस, तो बच्चों को आसान लगा। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो कि पेपर मतलब कि नहीं कर पाए, और बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो कि कल आ, मेरे ख्याल आ, दो घंटे में मुझे क्वेश्चन पेपर भेज दिया गया, सर हमारा तो हो गया डन। तो ये सिर्फ और सिर्फ है वो स्टूडेंट है ये जो कि स्टार्टिंग से पढ़ रहे थे। तो चलिए एक बार मैं डिस्कस करता ही जाता हूँ आपके साथ। तो जैसे कि आप देखेंगे कि पहला जो हमारा पेपर है, ठीक है ना, फर्स्ट क्वेश्चन आया है हमारा स्कोप फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, ये आप देखिए यहाँ पे। और ये ट्रेडिशनल अप्रोच क्या है, बिल्कुल आप थ्योरी देखिएगा ना, थ्योरी के दस मिनट में ही ये क्वेश्चन मैंने खूब बताया है कि ये कर लेना, कर लेना, कर लेना, और इम्पॉर्टेंट में भी मार्क कराया हुआ है मैंने, ठीक है। इसके बाद एक और थ्योरी आया, why the consideration time of important in the financial management, time यानी टाइम वैल्यू ऑफ मनी के ऊपर था। सेकंड थिंग मैं आप सभी से ये कहना चाहूँगा कि आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा हमेशा, ऑलवेज एक पॉइंट को हमेशा याद रखिएगा कि ये जो पेपर है ये सेमेस्टर फाइव का है, तो सेमेस्टर फाइव का मार्किंग स्कीम और semester 3 का थोड़ा डिफरेंट रहता है। वहाँ पे उन्नीस नंबर का क्वेश्चन मतलब होता है एक क्वेश्चन, और यहाँ पे होता है पंद्रह नंबर का। तो नाउ जो पच्चीस को एग्ज़ाम है बच्चों का, यानी आपका जो कल एग्ज़ाम है, तो उसके अकॉर्डिंग आप ऐसा मत सोचिए कि हमारा भी आठ का आएगा, आपका ज़्यादा का आएगा उसमें, ठीक है ना। तो चलिए इसके और में भी देख लेते हैं सर। देखिए और के अंदर एक आपका टाइम वैल्यू ऑफ मनी, हाँ यूट्यूब पे मैंने अभी टाइम वैल्यू ऑफ मनी नहीं डाला है, बट हाँ आ, क्लास के अंदर पूरे question exactly same same question इस टाइप के कराए हुए हैं जिसमें बच्चों को दिक्कत नहीं हुई। तो मेरे हिसाब से बच्चा और वाला कर लेगा। What do you understand by the capital capital budgeting decision, discuss the significance, ये भी बड़ा आसान। तो मैं ये ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि पहले से ना दूसरे वाला क्वेश्चन ज़्यादा आसान आ रहा है, तो आप आप भी देख रहे हो कि सर दूसरे वाला क्वेश्चन आसान है, तो ये वाला दोनों बच्चों ने किया, और बाकी जिसने भी किया बोला कि सर दोनों ही कर लेते हैं, ऐसा नहीं था कि नहीं आ रहा है और कुछ ऐसा बहुत बड़ा आ गया हो। तो <clears throat> इसी को ध्यान में रखते हुए ना अब कॉस्ट का भी बैच हमने इसी बेसिस पे, जैसे आपका एफएम का पेपर जा रहा है ना बच्चों का, तो बहुत बच्चे यूट्यूब पे वेट करते हैं कि सर होगा डलेगा, तो मैं आपको सजेस्ट दूंगा कि अभी जैसे कि सेल भी स्टार्ट हो जाएगा तो उसके अंदर आप इसको एक्वायर कर लीजिए, लाइव क्लासेस होंगी आपकी, सारी चीज़ें रहेंगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, तो उसके अकॉर्डिंग आपके लिए बढ़िया बन जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं सर दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन अगेन कैपिटल बजटिंग का, हमेशा आपका भी कैपिटल बजटिंग का होगा, और बहुत आसान कैपिटल बजटिंग का। कहता है कि दीप लिमिटेड है, ढाई लाख रुपए इन्वेस्टमेंट दे रखा है, थर्टी फाइव परसेंट टैक्स है, ये दे रखा है, और ये बड़ी सिंपल सी चीज़ें पूछ ली इन्होंने। अर्निंग बिफोर टैक्स बस डेप्रीशिएशन का कंसिडरेशन यहाँ पे लेना था, और फिर टैक्स माइनस करके डेप ऐड कर देना था। Pay back period, accounting rate of return net, तो इस टाइप के क्वेश्चन जो हमने रिवीजन क्लास में भी डाला था ये वाला क्वेश्चन तो, तो बड़े आसानी से हो गया। ये वाला भी आसान था। इसके और में कैसा क्वेश्चन आया सर, और के अंदर आपका बस यहाँ पे ignore loss, capital gain ignore, तो मतलब कैपिटल बजट बजटिंग के क्वेश्चंस हमने करीब तीस चालीस क्वेश्चंस किए हैं क्लास के अंदर। चालीस क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ मैं, उस चालीस क्वेश्चंस में मैं नहीं मानता कि इसमें से कोई टफ होगा। तो जो बच्चे semester 3 वाले हैं तो ध्यान रखिए कि रिवीजन वीडियो डली हुई है यूट्यूब पे, आपको ढूंढना पड़ेगा, और थोड़ी सी लेटेस्ट, क्योंकि कॉस्ट का भी बैच स्टार्ट किया है, फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट भी आ गया है आपका, ठीक है। तो कॉस्ट के बैच में ना कुछ चीज़ें अमेंडमेंट आई है, नई स्टैंडर्ड्स आए हैं, तो यूट्यूब पे आपको पुरानी वीडियो मिलेगी, लेकिन आप गलती कर देते हो कि सर वही देख रहे हैं और फिर उससे दिक्कत होती है। पुरानी वीडियो मैं पता है क्यों नहीं डिलीट कर पाता, उसके पीछे रीज़न है। रीज़न ये है कि बहुत अलग अलग यूनिवर्सिटी के देख रहे हैं, जैसे देखोगे इनकम टैक्स के ना पेपर हो चुके हैं, लेकिन मैं वीडियो डाल रहा हूँ ना उस पर व्यूज़ आ रहे हैं, तो मैं मेरे को ये समझ में आया कि यार उस पर व्यूज़ आ रहे हैं मतलब कोई और बच्चा तो देख रहा होगा, ज़रूरी थोड़ी है du का देख रहा होगा कोई और बच्चा, तो इसलिए मैंने बोला भाई इसको रोकना नहीं है, इसको कंटिन्यू रखना है, इसलिए मैं पुरानी वीडियो डिलीट नहीं कर पाता। मैं हमेशा सजेस्ट करूँगा आपको कि नई वीडियो से करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जो अपडेट्स अमेंडमेंट होती हैं वो उसके अंदर डाल दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए किसका आया सर, क्वेश्चन नंबर थ्री आया आपका यहाँ पे डब्ल्यू ए सी सी का। अगेन सिंपल क्वेश्चन, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। यहाँ पे कुछ बच्चों का कहना था सर, आ, कुछ बच्चों का कहना था सर जो ये प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे रखा है ना ये दस का दे रखा है, गलत हो गया। एक बच्चे ने जिसने question paper भेजा ऐसा, मैंने कहा ऐसा नहीं है, एक रुपये भी दे, फेस वैल्यू तो फेस वैल्यू है। मैंने ये कहा है कि अक्सर सौ रुपये का हुआ करता है, अगर ना दे तो सौ का मान लेना, दस दे रखा है गलत नहीं है, बिल्कुल सही क्वेश्चन है, कुछ बच्चे गलत बोल रहे थे। और बिल्कुल सिंपल और बिल्कुल simple using market value weighted के हिसाब से करना था, टैक्स ब्रैकेट्स आप टैक्स रेट ही था। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन भी आसान है और अभी आपने करा है तो आप लोगों को पता है कि कैसा क्वेश्चन है। क्वेश्चन बी, बी पार्ट में जो आपका है ना, सेल्स दे दिया, यूनिट दे दिया, और हर बार देखो मैंने ना हर बार आपको भी याद होगा मैंने हर बार कहा है कि भैया लीवरेज चैप्टर पहले ही प्रायोरिटी पे, और ऐसा मैंने अभी तक एक भी पेपर नहीं देखा जिसमें लीवरेज का क्वेश्चन नहीं आया है। लीवरेज का आया ही आया है, और लीवरेज कितना आसान चैप्टर है, मेरे से बेटर आप कर रहे हो तो आपको पता होगा, क्योंकि मैं तो सभी चैप्टर को आसान बोलूँगा। तो उसके हिसाब से चलिए देखते हैं, इसके और में ये आया और एक थ्योरी आ गया, difference between the operating and financing leverage which risk measure by the financial lever, बिल्कुल सिंपल है। अब इसका देखा जाए हमारा जो था ना ये क्वेश्चन नंबर थ्री का ए पार्ट था और ए के बाद बी पार्ट में लीवरेज आया, इसके और में क्या आ गया, एक थ्योरी आ गया। और ये क्वेश्चन ना आप रिवीजन क्लास मैंने यूट्यूब पे भी डाली है वैल्यू ऑफ फर्म का, तो मैं तो अभी कैलकुलेटर पे ही इसका आंसर बता सकता हूँ। जैसे कि आपका लीवर्ड फर्म है, अनलीवर्ड फर्म है, आपके बुक का ना मेरे ख्याल क्वेश्चन नंबर छः या सात के आसपास है, ये सेम क्वेश्चन है, कोई भी चेंजेस नहीं है। डी इंटू टी करके न्यू वैल्यू ऑफ फर्म निकालते हैं। तो मैं आपसे इस वाले बी वाले पार्ट की बात कर रहा हूँ, तो बड़ा इजी क्वेश्चन था और बुक का ही क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं हुई बच्चों को। तो देखिए तीन क्वेश्चंस कर लिए, जब ही दो घंटे में हो गया, बोला यार ये तो फटाफट से हो गया क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन अगेन किसका आएगा सर? मैंने हर बार बोला है डिविडेंड पॉलिसी का आएगा, तो डिविडेंड पेड नॉट पेड इसी तरीके से आपको बताना था और पे आउट रेशियो दे रखा था और उसके according optimum pay out ratio. तो ये क्वेश्चन देखो, जितने भी क्वेश्चंस हैं, अगर कोई बच्चा मेरे से बोल देता है ना कि सर जो आपने लाइव क्लास में नहीं कराया है उस टाइप का क्वेश्चन आ गया है एफएम में, तो मुझे दिखा दे, मैं एक एक क्वेश्चन टैली करा सकता हूँ आपको कि इस टाइप के थोड़े अमाउंट चेंज हो सकते हैं और कई तो एग्जैक्ट सेम क्वेश्चंस भी कराए हुए हैं, ऐसी चीज़ें हैं। बी पार्ट में factor influence the dividend policy firm पूरा थ्योरी कराया हुआ है, आधे घंटे पूरा एक एक पॉइंट समझा के कराया हुआ है। इसके बाद आगे देख लीजिए और पार्ट के अंदर अगेन एम एम अप्रोच आ गया और बी पार्ट में अगेन वैल्यू ऑफ फर्म, तो ये और वाला ज़्यादा इजी है। बाकी आप सभी को क्वेश्चन पेपर चाहिए होगा मेरे हिसाब से semester 3 वाले बच्चों को, तो उस क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर लीजिएगा। कहाँ से डाउनलोड करिएगा सर? आपको मैं ये दे देता हूँ, अपने एप्लीकेशन के डाउनलोड सेक्शन में जाएंगे वहाँ से मिल जाएगा, और टेलीग्राम पे भी मैं डाल दूंगा इसको, ठीक है। हाँ, पांचवा क्वेश्चन क्या आया? Work net operating cycle. Last में मैंने बताया था लाइव क्लास के अंदर जो बच्चे थे, मैंने बताया था कि भाई वर्किंग कैपिटल का क्वेश्चंस जो था आएगा और ऑपरेटिंग साइकिल के चांसेस है वही। और ये सर बुक का क्वेश्चन है, ओ सॉरी टेन ईयर में, ये टेन ईयर में मिल जाएगा आपको। टेन ईयर मैंने बुक लिख दिया, ये टेन ईयर का क्वेश्चन है। ये किसका क्वेश्चन है सर? टेन ईयर का। ये क्वेश्चन है हमारा टेन ईयर का, टेन ईयर का, ठीक है, ध्यान रखिएगा टेन ईयर का क्वेश्चन है। तो मेरे समझ से ना पेपर ऐसा नहीं है कि आप परेशान हो जाएं, और लेकिन देखिए हर किसी का अपना अपना ओपिनियन है। इसके बी पार्ट में क्या आ गया सर? बी पार्ट में आ गया यूनिट इतने थे, परचेज कर रखे थे, कंप्यूट इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी आ गया, ईओक्यू। हालांकि मैंने बोला कि नहीं आता क्वेश्चन ईओक्यू, लेकिन वो क्वेश्चन आया जो क्लास में कराया हुआ था। लेकिन semester 3 वाले बच्चे इस पर ज़्यादा तवज्जो ना दे ईओक्यू पे, इसके थ्योरी कर ले, बहुत है, ठीक है। इसके बाद अगला और मैं देखो आपको theory motive of holding cash बोल बोल के मैं परेशान हो गया भाई, कर लो ये वाला। इसके बाद factor determinant capital structure, EBIT, EPS, indifference level, सारे के सारे थ्योरी एग्जैक्ट लिखाए हुए हैं। तो कल का पेपर आपका था जो कि बहुत ईजी पेपर आया था और मेरे हिसाब से ईजी था। देखिए वो तो आप फाइनल देखेंगे कि क्या था। कॉस्ट का बैच स्टार्ट छब्बीस तारीख को हो चुका है, आपके पेपर खत्म हो गए। सेमेस्टर चार वाले बच्चों की बात कर रहा हूँ, कॉस्ट का पेपर आपका स्टार्ट हो गया। ऑनर्स वाले भी बच्चे हैं, तो पेपर तो मैं जानता हूँ ऑनर्स वालों का लेट है, आप अभी से अगर चाहते हैं इसको क्योंकि वैलिडिटी उतनी मिलेगी एग्ज़ाम तक का। और भी सारे बैचेस हमारे स्टार्ट हो चुके हैं, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ मैं, वहाँ पे जाके आप पूछ सकते हैं, एटलीस्ट पूछ लीजिए कि भाई बैच में कैसे कैसे होगा, नहीं होगा, एटलीस्ट आपको आइडिया लग जाए, है ना। तो ये सारी चीज़ थी। Thank you so much. तो मैंने थोड़ा इस तरीके से वीडियो बनाया, आगे हम मैं वीडियो जो है आ, कल पेपर होगा, कल एग्ज़ाम के लिए फिर से मैं कुछ ना कुछ आपके लिए लेके आऊँगा वीडियो में, बताऊँगा कैसे करना है नहीं करना है, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, और पढ़ते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब तो करते नहीं हो, बाकी आपकी इच्छा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।